टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Market Times TV. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। रुक करते हैं बड़ी खबर का। अमेरिका और उसके सहयोगी देशों ने रूस से तेल खरीदने पर पाबंदी लगा दी है। भारत को इसका फायदा हो सकता है। भारत रूस के सस्ते में कच्चा तेल खरीदने की तैयारी में है। सूत्रों की माने तो भारत इस डील के काफी करीब जा पहुंच चुका है। इस डील के तहत भारत रूस से 35 लाख बैरल कच्चा तेल खरीदेगा। इसका असर देश में पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर भी पड़ सकता है। इस डील के मुताबिक भारत को कच्चा तेल देने में शिपिंग और इंश्योरेंस की जिम्मेदारी रूस की होगी। रूस से कच्चा तेल खरीदने में भारत रिफाइनिंग कंपनियों के लिए यह एक बड़ी अड़चन रही है। अगर ये सौदा परवान चढ़ता है तो ये इस बात का संकेत होगा कि भारत के अपने पुराने दोस्त रूस के साथ कारोबार के दरवाजे खुले रहेंगे। यूक्रेन पर हमला करने के बाद से रूस अकेला पड़ गया है। अमेरिका और उसके सहयोगी देशों ने रूस पर कई तरह की पाबंदियां भी लगा रखी हैं। वहीं रूस से सस्ता तेल मिलने से भारत में पेट्रोल और डीजल की कीमत में कमी करने में भी मदद मिलेगी। हालांकि रूस से अभी जितना कच्चा तेल मंगाने के लिए बात चल रही है उसकी मात्रा बहुत ही ज़्यादा नहीं है। ये भारत में एक दिन की खपत के करीब है। देश में रोज़ाना 45 लाख बैरल तेल की खपत होती है। सूत्रों ने कहा है कि अगर डील हुई तो रूस से कच्चा तेल अगले कुछ महीनों में भारत पहुंच जाएगा। हालांकि उन्होंने इस बात का खुलासा नहीं किया है कि रूस से किस तरह का कच्चा तेल मंगाया जाएगा और ये कौन से बंदरगाह पर पहुंचेगा। भारत अपनी ज़रूरत का पिचासी फीसदी तेल आयात करता है और भारत में अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 के बीच बता दें सैंतीस लाख टन तेल का आयात किया जा चुका है। उसके कुल आयात का दो फीसदी ये है। इस दौरान भारत का कुल आयात सत्रह दशमलव छह करोड़ टन रहा था। रूस से तेल के आयात में शिपिंग सबसे बड़ी समस्या है। रूस से निर्यात होने वाले कच्चे तेल में यूरल्स और सोकोल प्रमुख हैं। यूरल का निर्यात ब्लैक सी से बंदरगाह नोवोरोसिस्क से होता है। ये लंबा समुद्री रास्ता है जिससे लागत बढ़ जाती है। यूक्रेन में चल रही लड़ाई से इंश्योरेंस और वॉर रिस्क प्रीमियम की लागत बढ़ रही है, जो लागत है वो बढ़ा दी गई है। देश में पेट्रोल और डीजल की कीमत में आखिरी बार दिवाली के दिन बदलाव हुआ था। तब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमत 80 डॉलर प्रति बैरल के करीब थी। रूस यूक्रेन लड़ाई के कारण ये हाल में ही एक डॉलर के जा पार जो ये है जा पहुंचा है। इससे देश में पेट्रोल डीजल की कीमत में उछाल आने की आशंका है। हालांकि अब कच्चे तेल की कीमत 100 डॉलर प्रति बैरल से नीचे आ गई है। अब रूस से कच्चे तेल के आयात से देश में पेट्रोल डीजल की कीमत में कमी आ सकती है। तो ये थी बात कि कैसे अमेरिका और उसके सहयोगी देशों ने रूस से तेल खरीदने पर पाबंदी लगा रखी है और भारत को इसका फायदा हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही और बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Market Times TV के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।